So Hello Everyone, Welcome back to my new video Friends, आज का हमारा टॉपिक है प्रथा और आज का हमारी इस वीडियो में हम समाजिक नियंत्रन में प्रथाओं की भूमिका के बारे में जानेंगी बहुत ही important टॉपिक है तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा बिल्कुल भी इसकिप मत करिएगा Friends, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और जादा से यदा लोग के साथ शेयर जरूर करिएगा जिससे कि वीडियो जादा से यदा लोगों तक बहुत सके अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी देख चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप से बस यही एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को आल प्लेट कर दीजेगा जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिल सके क्योंकि फ्रेंट्स इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फरमेटिव वीडियो रग्लर मिलती रहती है तो चलिए अभी बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की और और जानते हैं समाजिक नियंतरन में प्रथाओं की भूमिका के विशय में प्रेंट्स प्रेंट्स प्रेवेस वीडियो में हमने प्रथा के बारे में जाना था जिसमें हमने ये जाना था कि जब कोई जनरी थी पेड़ी दर पेड़ी चलती रहती है और उसे समाजिक माननेता प्राप्त हो जाती है तब उसे ही हम प्रथा कहते हैं अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी उस वीडियो में प्रथा के बारे में full information है तो आप उस वीडियो को एक बार जरूर देखें प्रथाएं समाजिक जीवन का एक अभिन अंग होती हैं क्योंकि मनुष्य अपनी अवशक्ताओं को पूरा करने के लिए इनका सहारा लेता है समाजिक नियंतरन में प्रथाओं की एक एहम भूमिका है क्योंकि प्रथाओं व्यक्ति के विवहारों को नियंतरित करके समाज में नियंतरन बनाए रखती है या फिर यूँ कहें कि समाज में संतूलन बनाए रखती है तो चलिए आईए भी जानते हैं कि समाजिक नियंतरन में प्रथाओं का क्या महत्व है ये समाज में नियंतरन कैसे बनाए रखती है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रथाएं एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में हस्तरांत्रित होती रहती हैं मतलब एक टाइम पर बड़े बुजुर्गों ने जो कुछ भी सिखाया वो अपने दूसरी पीड़ी को बताते हैं और वो पीड़ी फिर अपने आने वाली पीड़ी को समझाती है और बताती है इस तरीके से प्रथाएं एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में हस्तरांत्रित होती रहती हैं और ऐसे ही समय के साथ साथ ये मानो जीवन के विवहारों का एक अभिन अंग बन जाती हैं इनके द्वारा समाज से जो मानिता प्राप्त प्रविधियां हैं उनको सीखने की प्रक्रिया बहुत ही सरल और बहुत ही तेजगती से होती है कहने का मदलब यहाँ है कि लोग उन प्रविधियों को बहुत ही सरलता से और बहुत ही जल्दी सीख लेते हैं न केवल इतना बलकि प्रथाओं के ही द्वारा, व्यक्ति, मुल्यों के अनुपालन की कला सीख कर समाज में अपना योगदान देता है और समाजिक नियंतरन का कारण बन जाता है। हमारे पूरवज अपने अनुभों से जो ज्ञान प्राप्त करते हैं, जो अर्जित करते हैं, वे अपनी पीडी को सरलता पूरवज इनके जरिए इनके माध्यम से ही सिखा पाते हैं। क्योंकि प्रथाएं उस प्रक्रिया को बहुत ही सरल कर देती हैं और इस तरह से प्रथाएं सीखने की प्रक्रिया के द्वारा समाजिक नियंतरण में अपना पूरा-पूरा योगदान देती हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रथाएं अनेक समाजिक समस्याओं को हल करने में सक्षम होती हैं कठिन से कठिन परिसितियां आने पर भी व्यक्ति प्रथाओं के सहारे उनका समाधान बहुत ही सरलता पूर्वक खोज लेता है प्रथाओं समय के साथ साथ नई विदियों को जन्म देकर समाजिक नियंतरन को और भी जादा मजबूत करती हैं जैसा कि अभ सिशू का लालन पालन होता है यहां तक कि उसका मृत्यू संसकार भी प्रथाओं के अनुरूप ही होता है मतलब जैसी प्रथा होती है जिस भी पारिवार में बच्चे ने जर्म लिया है उसी प्रथा के एकॉर्डिंग ही उसका मृत्यू संसकार भी किया जाता है एक तरह से देखा जाए तो प्रथाएं व्यक्तितों के विकास में बहुत ही महतुपूर्ण भूमिका निभाती हैं और इस तरह से व्यक्ति के विक्तितों का विकास करते हुए प्रथाएं समाजिक नियंतरन के कारे में अपना भरपूर सहयोग देती हैं ना केवल इतना बलकी समाजिक कल्याण में वृद्धी करके भी प्रथाएं समाजिक नियंतरन में अपना महतुपून योगदान देती हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रथाएं व्यक्ति को समाज विरोधी कारियों से सुरक्षित रखती हैं ना केवल इतना बलकी प्रथाएं व्यक्ति को उचित अनुचित का ज्यान कराकर उनके लिए क्या सही है क्या गलत है ये समझ देकर समाजिक मूलियों के अनुपालन का मार्ग प्रसस्त करती हैं उन्हें समाजिक मूलियों का पालन करने के लिए प्रेरित करती हैं ये व्यक्ति का समाजी करन करके उसे समाज के अनकूल ही ढाल देती हैं ये मतलब जैसा समाज है उसे के अनुसार ही व्यक्ति को ढाल देती हैं जिसके कारण व्यक्ति समाज में समंजसे स्थापित कर पाता है समाजिक मूलियों और आदर्शों को ग्रहन करके अपने विवहार क समाज के अनुसार ही बदल पाता है व्यक्ति के नियंत्रित विवहार के कारण समाज में नियंत्रन बना रहता है न केवल इतना बलकि प्रथाय समाज के सभी सदस्यों को आदर्शों के अनुसार ही एक समान विवहार करने की प्रेड़ना देती हैं प्रथाय सदस्यों के विव बना रहता है क्योंकि समाजिक एक रूपता व्यक्ति की व्यक्तिवादी विचारधारा पर रोक लगाती है उसे केवल और केवल अपने बारे में न सोचकर सबके बारे में सोचने के लिए प्रेरित करती है जिसकी वज़े से समाज में व्यक्तियों के बीच संघर्ष की भाव प्रिटाओं की भूमिका के विशे में आई हो वीडियो में दीगी जानकारी कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं फ्रेंट्स नेक्स्ट वीडियो में हम संस्कृति के बारे में जानेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्ण टॉपिक है तो इसलिए वीडियो को देखना यदा लोग के साथ शेयर जरूर करें जिससे कि वीडियो जादा से यदा लोगों तक बहुत सके अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अल प्लेट जरूर कर दीजिएगा जिस कि अल में हुदार करो कि अधनल भायकन को दीजिए था आपने करें ज场 करें हैं आपकाम highly जीएगर आपने मुदाने मुदाई nep आपने क मुदाएं